आज की इस वीडियो में मैं आपको सुमी टोमो की कीप नासी पेसकस में वो थ्रीन के बारे में पताऊंगा जिसमें फैन प्रो पैन थ्रीन 30% इसी फार्मुलेशन में पाया जाता है तो आईए जानते हैं इसके यूज, डोज, मोड आफेक्शन, टॉक्सिसिटी एंड वीटे पीरियेट के बारे में मैं हूँ आपके साथ संजीव संकतिवारी स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल क्रियेटिव सैस में प्रणाली गत कीत ना सकते हैं जोकि अपने लक्षित कीटों सूट पोरर, पोट पोरर, अमेलिकन भोलवर्म, पिंक भोलवर्म, आल आर्मी बर्म, इस्पोर्टेड भोलवर्म और वाइट फ्लाइज को सोडियम गेटर चैनल को बंद करके संपर्क हुआ अंतरगहन विधी से मालने का काम करती है। बात करें इसके प्रियोगे के मुख्य फसलों की तो धान, कपास, मटर, टमाटर, मिर्च, बैगन इत्या दिखें हैं। लेकिन उन सब में भी प्रियोगी किया जाता है जिनमें उप्रोक्त बताएगे कीटी की समस्या पाई जाती है। बात करें इसके प्रयोगे के मात्रा की तो सो स्वे 150 ml प्रती एकर 200 लीटर फानी के साथ इसका प्रयोग किया जाता है इसकी जो टॉक्सिसिटी है वो एलो लेबल की है और इसका बेटिंग पीड़ जो है वो कपास के लिए 14 दिन का है बाकी जो अन्य फसले हैं उनके लिए 7 दिन का ही होता है तो आज की इस वीडियो में इतनी ही जानकारी के साथ मैं चाहूंगा आपसे इजाज़त बिलता हूँ आपको अगली वीडियो में और जानकारी के साथ तब तक के लिए जाम बात